हेलो दोस्तों, आप सब कैसे हैं? ARMAN MOTIVATION में आप सबका स्वागत है। आज आपके लिए एक चतुर राजा की कहानी लेकर आया हूं जो आपको बहुत इंस्पायर और मोटिवेट करेगी। तो चलिए अब कहानी सुनते हैं। एक चतुर राजा की कहानी। एक बार की बात है, एक गांव का एक नियम था कि जो भी उस गांव का राजा बनेगा उसे सिर्फ पांच साल तक के लिए ही राजा बनाया जाएगा और पांच साल पूरे होने के बाद उस राजा को एक ऐसी जगह पर ले जाकर छोड़ दिया जाएगा जहां पर सिर्फ जंगल ही जंगल होगा और उस जंगल में खूंखार जानवर रहते होंगे। लेकिन इस बार जब गांव के लोग राजा के पांच साल पूरे होने पर उस राजा को उस जंगल में भेजा, तब गांव के लोगों ने सोचा कि उन्हीं के गांव में एक ऐसा व्यक्ति रहता है जो काफी चतुर और होशियार है। गांव के लोगों ने उस व्यक्ति के सामने राजा बनने का प्रस्ताव रखा। उस चतुर व्यक्ति ने पहले तो मना किया, क्योंकि वो ये बात जानता था कि अगर वो राजा बनेगा तो पांच साल बाद उसे मार दिया जाएगा। लेकिन थोड़ी देर सोचने के बाद उस व्यक्ति ने हाँ कह दिया। अब वो व्यक्ति राजा बन गया। राजा बनने के कुछ महीने बाद राजा ने उस जगह जाने के लिए कहा जहां पर पांच साल बाद उसे मार दिया जाएगा। गांव के लोग अब राजा की कोई बात टाल नहीं सकते थे। राजा उस जगह गया जहां उसे पांच साल बाद मार दिया जाएगा। जब राजा उस जगह पहुंचा तो उसने देखा कि वहां जंगल ही जंगल है और वहां खूंखार जानवर है और जो पहले राजा बने थे उन सब के कंकाल भी पड़े हैं। राजा ने पहले साल में सारे पेड़ों को कटवाया और जितने भी जानवर थे उनको भी वहां से कहीं और भेज दिया। पहली साल में राजा ने न सिर्फ गांव का ध्यान रखा बल्कि उस जगह को भी राजा ने सुधारा जहां उसे मरने के लिए भेज दिया जाएगा। दूसरी साल में राजा ने उस जगह पर पानी का इंतजाम कराया। तीसरी साल में राजा ने उस जगह को रहने के लायक बनाया। चौथी साल में राजा ने उस जगह पर लोगों के रहने के लिए घर बनवाए जहां पर गरीब लोग भी एक छत के नीचे सुकून से रह सकें। पांचवी साल पूरे होते होते राजा ने उस जगह पर एक नई बस्ती बना दी। वहां के लोग राजा की इज्जत दिल से कर रहे थे। अब पांच साल बीत गए थे। गांव के लोग राजा को उस जगह भेजने के लिए आए थे। राज्य के लोग रो रहे थे, लेकिन इस राजा के चेहरे पर एक अलग ही मुस्कान थी, क्योंकि ये जानता था कि जिस काम को करने के लिए ये राजा बना था वो काम इसने कर लिया। क्योंकि जब ये राजा नहीं था, एक आम आदमी था, तब ये अपने बस्ती में कई सारे ऐसे लोगों को देखता था जिनके पास ना तो घर थे और ना ही खाने के लिए खाना, लेकिन अब ये उन्हीं बस्ती के लोगों के साथ खुश रह सकता है। दोस्तों, इस कहानी से यह सीख मिलती है कि अगर आप बाकी राजाओं की तरह रहोगे और किसी के बारे में कुछ नहीं सोचना, अपने वक्त की परवाह न करना, तो आने वाले वक्त में भी आप सिर्फ उन राजाओं की तरह किसी जंगल में भेज दिए जाओगे, यानी परेशानियों में फंस जाओगे, जहां से निकलना आपके लिए लगभग नामुमकिन होगा। लेकिन अगर आप उस चतुर राजा की तरह बनते हो तो आने वाले वक्त की उन परेशानियों को पहले ही खत्म कर सकते हो। दोस्तों, ये मोटिवेशनल स्टोरी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करें। मेरे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करें, एक लाइक जरूर करें ताकि ये कहानी और लोगों तक जाए। अपना ख्याल रखें और खुश रहें। धन्यवाद।